हेलो गाइस, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं इंडिया बुक का चैप्टर नंबर 2, 18 एंड 23। 2 है अपना नेशनल सिंबल्स वाला, 18 नंबर चैप्टर है इंडिया एंड the world का, एंड जो ये 23 चैप्टर है ये है अपना प्लानिंग का। ठीक है, तीनों चैप्टर अनरिलेटेड हैं, कुछ उसमें कोई कनेक्शन नहीं है, लेकिन ये चैप्टर नंबर 2 काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे प्रीलिम्स के लिए। चलो देखते हैं इसमें क्या क्या है आगे। <clears throat> नेशनल फ्लैग, फ्लैग का आपको पता ही है, अपना ऊपर ऊपर केसरिया रंग है, सेफ्रॉन बोलते हैं इसको, बीच में अपने वाइट है, ठीक है, एंड then अपना यहाँ पे ये ग्रीन है बॉटम के अंदर, और जो आपको ये इनका जो रेशियो पता होना चाहिए, जो विड्थ है वो है 2 पे एंड लेंथ है इसकी 3 पे। That means कि अगर 3 फीट का अगर आप ये लेंथ बना रहे हो तो ये विड्थ उसकी 2 फीट होनी चाहिए, ठीक है, ये याद रखना है हमें। जो वाइट बैंड होता है उसके बीच में एकदम नेवी ब्लू व्हील मिलेगा आपको, ठीक है, अगर ये अगर ऐसे बनाएँ तो ये बीच में वाइट होगा और यहाँ पे आपको नेवी ब्लू व्हील मिलता है। इसमें 24 स्पोक्स होते हैं, ठीक है, 24 डंडे होंगे इस तरह इस तरह करके। ये हो गया। ये लिया कहाँ से गया है? ये लिया गया है अबेकस से, सारनाथ लायन कैपिटल के अशोका से। जो Sarnath lion capital of the Ashoka जो पिलर था उसके ऊपर जो लायन कैपिटल है उसके ऊपर जो ये स्पोक्स बना, सॉरी ये जो नेवी ब्लू व्हील बना हुआ, जो व्हील बना हुआ है वहाँ से उठाकर इसको यहाँ पे लिया गया है। पहली बार जो डिज़ाइन थी नेशनल फ्लैग की कब अडॉप्ट की गई थी कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के अंदर, ये हमें याद रखनी है, जुलाई 22 1947, ठीक है, वन। दूसरा जो ये किस चीज़ पे बेस्ड है, पहले ऐसा कोई फ्लैग था क्या जिसके ऊपर बेस्ड है? यस, ये फ्लैग था स्वराज फ्लैग, बनाया था पिंगली वेंकैया ने, ठीक है, और ये फ्लैग यूज़ किया जाता था किसके लिए? indian नेशनल कांग्रेस का फ्लैग था ये। इसमें इस वाइट, सॉरी वाइट जो बैंड के अंदर जो ये अपना जो अभी ये व्हील है, उस जो, जो गोला है, चक्र जो है, उसके बजाय क्या था यहाँ पे चरखा था, ठीक है, ये चरखा था इस तरह, यहाँ डंडा निकला हुआ था ऐसे और चरखे का सिंबल था। अब उसने उसने वहाँ पे अपने जब 1947 में देश आज़ाद हो रहा था तो उसको हटा के उन्होंने उसमें व्हील डाल दिया था और एज ए नेशनल फ्लैग उसको अडॉप्ट कर लिया गया था जुलाई 22 1947 को। नेक्स्ट है, फ्लैग जो बनाया जाता है वो किससे बनाते हैं? खादी से बनाते हैं। मैन्युफैक्चरिंग जो प्रोसेस स्पेसिफिकेशन है वो कौन करता है? ब्यूरो ऑफ इंडिया स्टैंडर्ड देखता है। और जो ये है राइट टू मैन्युफैक्चर कौन है इसका? ये है अपना Khadi development and village industries commission, ठीक है, तो ये इसका वो करता है। याद रखना, इसके जो right to manufacture of the flag इसके पास में है Khadi development and village industries commission के पास में। इसके स्टैट्यूट कौन कौन से जो गवर्न करते हैं कि कोई फ्लैग होगा उसके ऊपर कोई कानून कौन कौन से लागू होते हैं, तो ये तीन कानून याद रखना। फ्लैग कोड ऑफ इंडिया 2002 में आया था, prevention of insult to the national honour act 1971 में आया था, एक 1950 में सबसे पहले आया था क्या, emblems and the names act, prevention of improper use. ये पूछ सकता है, तीनों याद रख लेना, flag of India, prevention of insult national honour, emblems and the names. फिर ये याद रखना है कि अपना जो फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं आर्टिकल 51 ए के, ए के अंदर ये बताया गया है कि हमें तीन चीज़ों का ध्यान रखना है, अवॉइड करना है, क्या क्या, कॉन्स्टिट्यूशन का, कॉन्स्टिट्यूशन के आइडियल्स का, कॉन्स्टिट्यूशन के इंस्टीट्यूशंस का। और क्या क्या है हमारे पास, नेशनल फ्लैग है एंड नेशनल एंथम है, ठीक है। तो कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, नेशनल फ्लैग हो गया, नेशनल एंथम हो गई। उसके बाद में कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, कोई भी इंसान इसको झंडे को लहरा सकता है, कभी भी उसको डिस्प्ले कर सकता है, लेकिन उसको अपना वो जो रूल्स एंड रेगुलेशन को ध्यान रखना पड़ेगा। हाफ मस्ट क्या होता है कि जब जब ऐसे फ्लैग का ये वो पोल हो गया और ये फ्लैग ऐसे यहाँ पे वो फ्लाई कर रहा होता है, तो उसको अगर यहाँ से निकाल के यहाँ ले आया जाए फ्लैग को और हाफ मस्ट रखा जाए तो इसका मतलब ये होता है वो साइन ऑफ मॉर्निंग है, मतलब स्टेट वो जो नेशन है वो कंट्री है वो दुख दुख में जा रही है। इसका मतलब ये हुआ कि वो वहाँ पे कोई बड़े आदमी की डेथ हो गई है, कोई और रीज़न हुआ है, और ये प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया डिसाइड करता है इस चीज़ को।
अब देखते रहते हैं बार बार मीनिंग आता है एनसीईआरटी के अंदर कि हमारे फ्लैग का मीनिंग क्या है। तो ये जो मीनिंग पहली बार दिया था ढंग से वो था सर्वपल्ली राधाकृष्णन, अपने जो फर्स्ट वाइस प्रेसिडेंट थे, अपने उपराष्ट्रपति थे और सेकंड हमारे प्रेसिडेंट थे, ठीक है। उन्होंने उसके उस सिग्निफिकेंस का जो महत्व है उसको डिस्क्राइब किया था। क्या क्या किया था? Saffron colour one, white two and the green, ठीक है। तो सेफ्रॉन कलर का उसको बताया था रिनंसिएशन एंड डिसइंटरेस्टेडनेस, कि समाज से दूरी बना लेना और एक तरीके से अपने आप को जो ये मटेरियल गेन्स होते हैं इनसे दूर रहना, ठीक है। वाइट का तो है, वाइट का मतलब उसने ये बोला था कि लाइट है, इसका मतलब रोशनी है जो हमें रास्ता दिखाती है हमारे कंडक्ट के लिए और उसके लिए। ग्रीन का उन्होंने अपनी धरती की जो ज़मीन है, जो मिट्टी है, उससे नाता बताया था और ये बताया था कि जो प्लांट लाइफ है उससे रिलेशन है जिसके ऊपर हमारी सारी ज़िंदगी डिपेंड करती है। तो इतने नाम याद रखना, रिनंसिएशन, डिसइंटरेस्टेड, सेफ्रॉन कलर किया था। वाइट में लाइट थी जो हमें गाइड करती है, ग्रीन के अंदर सॉइल, प्लांट लाइफ होती है जिसके ऊपर हमारी ज़िंदगी डिपेंड करती है। अशोक चक्रा का उन्होंने ये बोला था कि जो चक्रा है वो क्या डिनोट करता है, इससे लॉ ऑफ धर्मा। और ये जो व्हील जो होता है वो डिनोट करता है मोशन को, मतलब गति को, कि कुछ चीज़ चलती जाएगी, कभी रुकेगी नहीं, ठीक है। तो हमारे कंट्री को भी कोई जो चेंज हो रहा है बार बार उसको रोक, रोकना नहीं चाहिए, उसके साथ साथ मूव करना चाहिए। And it represents the dynamism of the peaceful change, कि जो हमारा जो जो उस कंट्री का चेंज हो रहा है पीसफुल, उसका डायनामिज्म को दर्शाता है ये। नेक्स्ट आके स्टेट एम्बलम। स्टेट एम्बलम में ये बताना है कि जो स्टेट एम्बलम जो लिया गया है वो Sarnath lion capital of Ashoka से लिया गया वन, ठीक है। इसके अंदर जो क्या है कि ओरिजिनल के अंदर तो चार वो हैं जो शेर है, जो आप पीठ ऐसे देख, ऐसे ये अगर ऐसे है तो सामने इधर देख रहा है, एक इधर देख रहा है, एक इधर देख रहा है, एक पीछे की तरफ देख रहा होता है। लेकिन हमारे एम्बलम में केवल तीन ही शेर हैं, पीछे वाला इसमें मिसिंग है, ठीक है, जो हमने लिया है अपने उसके लिए। उसके अंदर जो रिलीफ है उसके नीचे जो अबैकस है उसके अंदर चार उसने क्या बनाए हैं, ये हैं एलिफेंट एनिमल्स, एक है चार एनिमल्स हैं, एलिफेंट है, गैलोपिंग हॉर्स है, घोड़ा है जो दौड़ते हुए उसकी पोजीशन में है, एंड हॉर्स उसमें सॉरी बुल है, एंड द लॉयन है, ठीक है। तो एलिफेंट हो गया, हॉर्स हो गया, बुल एंड द लॉयन हो गया, ठीक है। और नीचे बेल शेप लोटस है। तो ये तो है जो ब्लॉक है, जो अपना जो ये सरला लाइन कैपिटल है, ठीक है। और ये जो, लेकिन जो हमने जो स्टेट एम्बलम लिया है ना उसके अंदर ये सब, सब सारा कुछ है नहीं। एक एक शेर इधर सामने देख रहा है, एक साइड में देख रहा है, एक साइड में देख रहा है, और नीचे जो अबैकस है उसके ऊपर बीच में एक व्हील है और साइड के अंदर एक तो हॉर्स है और एक इधर बुल है, ठीक है। इधर हॉर्स है, इधर बुल है। और इसको ये बताया गया है कि ये जो wheel appears in the centre of the abacus, yes, and bull on the right, ये राइट में बुल आ गया, and the horse on the left आ गया, ठीक है। और जो आउटलाइन ऑफ द व्हील कुछ दिख नहीं रहा यहाँ पे, हाँ नीचे वाला जो बेल शेप लोटस था, ऐसे पीछे नीचे की तरफ एक यूज वो रियल के अंदर बेल शेप लोटस था, उसको उन्होंने हटा दिया है कि रखा नहीं है उसके अंदर, ठीक है। अब मैं उसमें इंटरनेट पर देख लेना इसको। ये जो अडॉप्ट कब किया गया था, जनवरी ट्वेंटी सिक्स नाइनटीन फिफ्टी को। अपना नेशनल फ्लैग कब अडॉप्ट किया था, जुलाई ट्वेंटी सेकेंड नाइनटीन फोर्टी सेवन को, ठीक है। और जो ये सारनाथ लाइन कैपिटल है वो सिंगल उसमें ब्लॉक ऑफ पॉलिश सैंडस्टोन से बनाई गई थी जब अशोका ने बनवाई थी, ठीक है। इसके जो हमारा जो ये जो ये नेशनल का जो एम्बलम है उसके नीचे उन्होंने क्या लिखा है, सत्यमेव जयते लिख रखा है ऐसे, ठीक है, हिंदी के अंदर। वो सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया था, मुंडक उपनिषद से लिया गया था, ठीक है, मुंडक उपनिषद से। उसका मतलब होता है ट्रूथ अलोन ट्रायम्स, कि सत्य की ही जीत होती है हमेशा। और ये देवनागरी जो हम हिंदी लिखते हैं, ठीक है, सत्यमेव ऐसे, ठीक है, उसकी उसमें इसको देवनागरी स्क्रिप्ट बोलते हैं, उसमें लिखा गया है। इसके लिए फिर उन्होंने बोला है कि जिसको जो जो कौन कौन से स्टैच्यूट हैं जो उसको रेगुलेट करते हैं, उसमें आता है state emblem of the India, prohibition of improper use and act. ठीक है, ये पीछे वाले में आपको याद रखना, फ्लैग कोड ऑफ इंडिया था, प्रिवेंशन ऑफ इम्प्रॉपर यूज़ वाला दूसरा था, प्रिवेंशन ऑफ क्या इंसल्ट था। ठीक है, तो तीनों उसमें थे और इसमें ये state of India, state emblem of India act है। फिर नेशनल एंथम आ गई। ठीक है, तो एक ये जरूरी याद रखना, जो एंथम होती है उसका होता है राष्ट्रगान, और जो अपना जो राष्ट्रीय सॉन्ग है वो है गीत। ठीक है, तो जो अपना एंथम क्या है, जनगणमन है, और जो नेशनल सॉन्ग है वो क्या है, वंदे मातरम है। ये बंगाली में पहली बार लिखा गया था, बाद में इसका हिंदी ट्रांसलेशन हुआ था कब, आ, इसको हाँ इसका ये हिंदी ट्रांसलेशन को उन्होंने अडॉप्ट किया था जुलाई नाइनटीन सॉरी जनवरी ट्वेंटी फोर नाइनटीन फिफ्टी के अंदर। ठीक है, और ये पहली बार बनाया, लिखा किसने था इसको, रविंद्रनाथ टैगोर ने। अब ये याद रखना है कि अब इन जो बांग्लादेश है, अभी आपने देखा होगा अपनी वो शेख हसीना जो वहाँ के पीएम है वो इंडिया में आई हुई हैं। बांग्लादेश का जो नेशनल सॉन्ग जो एंथम है वो है अमार सोनार बंगला। ठीक है, अमार सोनार बंगला, वो जो एंथम है वो भी रविंद्रनाथ टैगोर ने ही लिखी थी। ठीक है, इंडिया का जनगण मन भी बंगाली के अंदर रविंद्रनाथ टैगोर ने ही लिखा था और हिंदी वर्जन को हमने अडॉप्ट कर लिया है। एक और चीज़ याद रखनी है, जो श्रीलंका का जो नेश-, जो ये नेशनल एंथम है वो भी थोड़ी सी उसके अंदर डाउट है। कुछ लोग बोलते हैं कि रविंद्रनाथ टैगोर ने आधा लिखा था, कोई बोलते हैं पूरा लिखा था, कोई बोलते हैं बस इंस्पायर किया था, बस लिखवाया था। लेकिन अगर याद रखना कि उनका भी इससे कनेक्शन है। तो जो श्रीलंका की एंथम है वो भी श्री रविंद्रनाथ टैगोर के एक शिष्य थे, उन्होंने लिखी थी। ठीक है, लेकिन कई जगह बोलते हैं कि वो रविंद्रनाथ टैगोर ने लिख के उनको दी थी कि आप यूज़ कर लो इसको, तो समथिंग लाइक दैट. तो ये तीनों का याद रखना आप, तीन कंट्रीज़ का रविंद्रनाथ टैगोर का उनमें योगदान रहा है। पहली बार गाया कब गया था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। 1911 का जो कलकत्ता का सेशन था indian नेशनल कांग्रेस का, उसमें पहली बार गाया गया था। इसमें पांच स्टैंजा हैं ओरिजिनली, लेकिन हम जो यूज़ करते हैं नेशनल एंथम के अंदर केवल फर्स्ट स्टैंजा को यूज़ किया जाता है। वन थिंग, बावन सेकंड इसका पूरा टाइम होता है गाने का, और आजकल बीस सेकंड में छोटा वर्जन यूज़ किया जाता है। ठीक है, फिर आता है बंगाली में पहली बार लिखा गया था तो उसको तत्वबोधिनी पत्रिका के अंदर पब्लिश किया गया था। तत्वबोधिनी पत्रिका जो थी, तत्वबोधिनी पत्रिका तत्वबोधिनी सभा का एक वो, एक वो था, ऑर्गन था, उसको यूज़ किया जाता था। ठीक है, और उसमें जो पहली बार जब उसका नाम क्या दिया गया था उस गाने को, भारत भाग्य विधाता। तत्वबोधिनी सभा <clears throat> वो थे अपने देवेंद्रनाथ जो टैगोर थे उनकी वो थी। ठीक है, और इसको फर्स्ट टाइम ट्रांसलेट किया गया था 1999 के अंदर, मॉर्निंग्स ऑफ इंडिया इसी को बोला जाता है। ठीक है, चलो नेक्स्ट नेशनल सॉन्ग आ गया वंदे मातरम। लिखा किसने था, बंकिम चंद्र चटर्जी ने, संस्कृत में लिखा था। कौन सी किताब में लिखा था, उसका नाम था आनंद मठ। और जो आनंद मठ था वो किस चीज़ के ऊपर बेस था, किस पे उस पे था, वो, वो था सन्यासी रिवोल्ट के अंदर जो बंगाल के अंदर हुआ था कि सन्यासियों ने अंग्रेजों के खिलाफ लड़ाई स्टार्ट कर दी थी, क्योंकि अंग्रेजों ने हमारी जो, जो ये होती हैं स्पिरिचुअल प्लेसेस होती हैं, तीर्थ स्थान होते हैं, उनमें सन्यासियों का आना जाना बंद कर दिया था, तो उन्होंने अपने हथियार उठा लिए थे। हो गया। इसका जो इंग्लिश ट्रांसलेशन कब श्री अरविंदो ने किया था, इक्वल स्टेटस है इसका, पहली बार कब गाया गया था, ये भी रविंद्रनाथ टैगोर ने गाया था 1896 के अंदर कलकत्ता के अंदर नेशनल कांग्रेस, वो हुआ था 1911 में, ये है 1896 में। ठीक है, इसकी जो इसमें जो फर्स्ट, इसमें पांच स्टेंजा है, केवल फर्स्ट यूज़ करते हैं। इसके केवल जो फर्स्ट दो वर्ष है उनको ही यूज़ किया जाता है ऑफिशियल स्टेटस। ये भी चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को अडॉप्ट किया गया था। वंदे मातरम जर्नल किसका है? लाला लाजपत राय का। नेशनल कैलेंडर, हमारा जो नेशनल कैलेंडर है वो शक एरा, सका, शक एरा के ऊपर बेस्ड है। मार्च बाईस उन्नीस सौ सत्तावन को अडॉप्ट किया गया था, ठीक है। ये बाकी चीज़ों के लिए यूज़ होता है, कुछ खास है नहीं, इतना याद रखना है कि हमारे जो, जो date of the national calendar है ना, वो जो ग्रेगोरियन जो इंग्लिश कैलेंडर है उनके कंपैरिजन में अगर डेट चेक करें तो चैत्रा की जो पहली तारीख पड़ेगी, ठीक है, वो मार्च बाईस को पड़ती है यूजुअली, और लीप ईयर के अंदर मार्च इक्कीस को पड़ती है। और ये आज सका एरा का हमारे याद रखना चैत वो पहला महीना आता है, ठीक है, कुछ खास है नहीं इसमें। हाँ, फिर ये देख लो अपना indian फ्लावर के अंदर नेशनल फ्लावर कौन कौन से हैं, कमल का फूल नेशनल लोटस है। फ्रूट कौन कौन सा है, मैंगो है, ठीक है। नेशनल रिवर कौन सी है, गंगा। मैंगो इंडिया में ही ओरिजिनेट हुआ था, याद रखना ये। नेशनल रिवर गंगा है, लॉन्गेस्ट है ये, हिंदूज़ को अपना मोस्ट सेक्रेड रिवर मानते हैं वगैरह वगैरह। नेशनल ट्री कौन सा है हमारा, पेड़ कौन सा है, indian बैनियन, जो बरगद का पेड़ होता है, ठीक है। <clears throat> ऐसे पेड़ के वो तना होता है, आपको देखा होगा, बहुत बड़ा बड़ा से बड़ा पेड़ हो जाता है, फैलता जाता है। फिर से क्या होता है कि ऐसे वो तने जो होते हैं ना, वो नीचे वो रूट्स भेजते हैं ऐसे, ठीक है, ऐसे धीरे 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 ना नीचे, और वो जुड़ के फिर एक अलग से तना बन जाता है उसका, ठीक है, ये हो गया। या फिर उसकी रूट इतनी फैलती हुई चली जाएंगे ऐसे धीरे धीरे, फिर वहाँ से वहाँ से पेड़ बनना स्टार्ट हो जाता है इस तरह, ठीक है। तो ये इसको बरगद का पेड़ बोलते हैं। ये काफ़ी हमारा पुराना उसमें जो, जो मिथ्स हैं, जो स्टोरीज हैं अपने एंशिएंट वाली, उनके अंदर काफ़ी इसका नाम आया बार बार। तो अपना क्या कमल का फूल हो गया, आम हो गया, गंगा हो गई और बरगद का पेड़ हो गया। नेशनल एक्वाटिक एनिमल हमें याद रखना है, ये रिवर डॉल्फिन है, ठीक है। और नेशनल बर्ड कौन सी है, अपना पिकॉक है। और करेंसी में indian रुपी का साइन तो आपको पता ही होगा ये। नेक्स्ट आ गया हेरिटेज एनिमल, ये जरूर याद रखना है। हेरिटेज एनिमल और एनिमल में अलग अलग फ़र्क है। हेरिटेज एनिमल हमारा एलिफेंट है, नेशनल एनिमल हमारा बंगाल टाइगर है, ठीक है। लार्जेस्ट कॉर्निवोर है और ये केवल indian सब कॉन्टिनेंट में मिलता है, ऑलमोस्ट हर जगह ही मिलता है ये। अब जो डॉल्फिन का क्या है, बार बार न्यूज़ में चलती रहती है, तो मैं सोचा इसको कवर कर लिया जाए, ठीक है। इसमें एक चीज़ याद रखनी है कि मैमल्स होते हैं, होते हैं ना, तो सी के अंदर भी मैमल्स मिलेंगे आपको, समुद्र के अंदर भी, ठीक है, ठीक है। तो सी के अंदर हो गए या रिवर्स में हो गए या, ठीक है, तो इसमें वाटर वाटर मैमल मान लो उसको। तो जो सी मैमल्स होते हैं उसमें तीन टाइप होते हैं। पहला है सिटेशिया, ये वाला वन, दूसरा है हमारा सिरेनिया, तीसरा है हमारा कार्निवोरा। तो सिटेशिया में तीन आते हैं, ये बार बार एक एमसीक्यू मिलता रहता है हमको, शंकर आईएएस में भी दे रखा होगा, बाकी जगह भी एमसीक्यू मिलेंगे आपको, कि वेल्स डॉल्फिन पर्पोज होते क्या हैं। वेल्स डॉल्फिन पर्पोज होते हैं सिटेशिया, सिटेशिया मतलब सी मैमल का ही पार्ट है ये, ठीक है। फिर दूसरा पार्ट आ गया सिरेनिया। सिरेनिया में क्या क्या होती हैं, डुगोंग्स होती हैं, सीकाऊ, और उसी के अंदर मैनाटीज भी होती हैं, ये भी सीकाऊ होती हैं, ठीक है। तो इसके पार्ट हो गए। तीसरा आएगा कार्निवोरा। कार्निवोरा क्या होता है, जो मांस खाने वाले होते हैं, ठीक है, मीट खाते हैं। सी लॉयंस हो गया, ठीक है, सील्स हो गई, वॉलरस हो गया, सी ऑटर, पोलर बियर, ये सारे कार्निवोरा का पार्ट है, ठीक है। तो पोलर बियर याद रखना आपको। तो ये तीनों आ गए, ठीक है। अब जो डॉल्फिन्स होती हैं, ये तो उसने सी डॉल्फिन बता दिया, ठीक है। अब रिवर डॉल्फिन भी इसी का पार्ट हो जाती है एक तरीके से, ठीक है, वो भी कनेक्टेड है। तो रिवर डॉल्फिन जो होती हैं उसके अंदर इंडिया वाले जो इसमें दो टाइप की रिवर डॉल्फिन होती हैं, फ्रेश, फ्रेश मतलब जो रिवर का हो गया, एक होती है सॉल्टी, ठीक है, तो सॉल्टी में तो आती है इरावड़ी डॉल्फिन। आप पूछोगे इरावड़ी कहाँ पे है, अपना अगर इंडिया का मैप देखें ऐसे, ये आ, ये तो हो गया हमारा पेनिनसुला रीजन हो गया, ऊपर इंडिया का पार्ट आ गया, ये यूँ घूमते तो यहाँ बांग्लादेश है ऐसे, ठीक है, और ये यहाँ पे आएंगे तो ये पूरा म्यांमार है। तो जो इंडिया वाला रीजन पार्ट है, तो यहाँ से जो मणिपुर है, मणिपुर की जो रिवर्स हैं वो इधर आती हैं, वो चिंदविन एक वो नदी है वहाँ पर उसमें बहती हैं। फिर एक इरावड़ी जा रही होती है तो चिंदविन इरावड़ी में जाती है, और जो इरावड़ी जो नदी है वो यहाँ पे आके समुद्र में गिर जाती है, फिर ठीक है। और यहाँ पे क्या है अपना ये चिल्का लेक है, ठीक है, आपको पता ही होगा उड़ीसा के पास में, ये इधर ये श्रीलंका हो गया। तो जो इरावड़ी रिवर की डॉल्फिन है वो क्या करती है, वो ऐसे घूमती घूमती यहाँ सी में आती है, फिर यहाँ पे जाके सॉल्ट लेक में, इसमें चिल्का लेक में भी घूमती है, फिर वापस लौट के चलती रहती है। तो ये कनेक्शन जरूर याद रखना, ये इरावड़ी लेक वाला और ये इरावड़ी डॉल्फिन वाला और चिल्का लेक का, ठीक है। इसके अलावा इंडिया के अंदर जो दो जो गंगा रिवर है, ऐसे यहाँ से ऊपर से आके ऐसे आके यहाँ बहती है, तो उसके अंदर भी अपने ये मिलेंगी। ब्रह्मपुत्रा भी इसको यहाँ से कनेक्ट कर रही है, तो वो इसके थ्रू ब्रह्मपुत्रा में घूमती रहती है, ठीक है। मेघना के अंदर भी यहाँ यहाँ नागालैंड से निकलती है वो अपनी ये सॉरी मणिपुर से निकलती है ये अपनी बैराक रिवर, बैराक रिवर फिर कोशिया रिवर, एक और क्या है उसका, उसमें डिवाइड हो जाती है, और फिर वहाँ से घुसते हैं मेघना का नाम लेके, फिर इन तीनों ये गंगा ब्रह्मपुत्रा मेघना तीनों एक, एक, एक साथ हो जाती हैं, मिल जाती हैं, और लास्ट में उसका नाम मेघना बोला जाता है और समुद्र में गिर जाती हैं, ठीक है। तो वो तीनों में क्या हो, जो गंगेटिक रिवर डॉल्फिन है वो तीनों में घूमती रहेगी ऐसे, गंगा ब्रह्मपुत्रा उसमें, ठीक है, ये याद रखना है हमको। और दूसरी जो रिवर है वो इसी इसी का पार्ट था, लेकिन वो डिवाइड हो चुका है बिकॉज वो अपना जो रिवर का जो बेसिन्स वगैरह थे तो वो इंडस के अंदर भी मिलती हैं, ये सेम ही है, ठीक है, लेकिन वो क्या है कि आजकल दोनों का कोई मिलन मिलन नहीं हो पाता है। और फ्रेश वाटर है तो क्या समुद्र के हिसाब से भी नहीं आ सकती इधर घूम के, ठीक है। तो ये आ गया डॉल्फिन, ये ट्रेडिशन बता दिया मैंने आपको। साउथ एशियन जो रिवर डॉल्फिन है ये फ्रेश वाटर रिवर डॉल्फिन है। गंगा और जो इंडस है वो सेम है, लेकिन उनको आजकल डिवाइड करके माना जाता है। गंगा ब्रह्मपुत्रा मिलती हैं और उनकी ट्रिब्यूटरीज के अंदर मिलती हैं, ठीक है। नेशनल एक्वाटिक एनिमल है अपना, ये नेशनल एनिमल ऑफ पाकिस्तान का है जो इंडस वाला है। गंगेटिक रिवर डॉल्फिन जो क्या है, गुवाहाटी ब्रह्मपुत्रा जो रिवर है ना वो गुवाहाटी के अंदर से निकलती है, ठीक है। तो इसको भी सिटी एनिमल ऑफ दी ये गुवाहाटी माना जाता है, किसको, अपनी गंगेटिक डॉल्फिन को। ये हो गया था, अब आ गया ये, हाँ इसको ये बताना था मैंने कि आप यहाँ देखो ये सी काऊ है वन, ठीक है, दूसरा आ गया अपना सी लॉयन, तो ये दोनों मैमल हैं। एक और होता है सी हॉर्स, आपको देखा होगा, एक एमसीक्यू ये बनता है कि इन तीनों में से मैमल कौन कौन से हैं, तो ये तो पता ही है आपको, मैंने बता दिया कि सी काऊ है जो सिरेनिया के अंदर आएगा, सी मैमल का पार्ट है, कार्निवोरा सी मैमल का पार्ट है, सी लायन हो गया। थर्ड आता है सी हॉर्स। सी हॉर्स क्या है, ये फिश है। सी हॉर्स का दूसरा नाम है हिप्पोकैम्पस, ठीक है। एक और होता है हिप्पोपोटेमस। हिप्पोपोटेमस आपको पता होगा कि जो एक अपने बफेलो टाइप का होता है, छोटा सा, मतलब छोटी हाइट का होता है, लेकिन बहुत चौड़ा होता है, बहुत बड़ा मुंह होता है उसका। हिप्पोकैम्पस फिश है, हिप्पोपोटेमस क्या है, वो भी मैमल है, ठीक है। यहाँ आगे देखेंगे तो ये आ गया, ठीक है, हिप्पो। ये कहाँ मिलता है, सब सहारन आप जो कंट्री है उसमें अफ्रीका के अंदर वहाँ मिलता है, ये पानी के अंदर रहता है, ठीक है, तैरता रहता है। लेकिन सी हॉर्स जो होता है उसका नाम हिप्पोकैम्पस है और ये फिश है। तो ये डिवीजन याद रखना, एक एमसीक्यू यहाँ बन सकता है। फिर अपनी जो indian जो रबर डेल्फिन उसके कुछ फीचर्स देख लो, ये सुसु नाम है इसका, ठीक है, ये ब्लाइंड अंधी है, ठीक है, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म है इसके अंदर। <clears throat> इसका ये मतलब है कि मेल और फीमेल के अंदर क्या होगा, डिफरेंसेस होते हैं, ठीक है। तो ये याद रखना, सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म कुछ बड़ा होगा कुछ छोटी होती है ऐसे। फिर इसके अंदर क्या होता है, इकोलोकेशन की फीचर होती है। जब ये अंधी है तो ट्रैवल कैसे करेगी, घूमेगी कैसे ये, <clears throat> सॉरी, तो इकोलोकेशन का ये होगा कि जो इसमें एक मेलन नाम का ऑर्गन होता है जिसको यूज़ करती है, जिससे ये साउंड वेव्स आगे भेजती है, और जो साउंड वेव टकरा के जिसके भी कुछ आगे ऑब्स्टिकल है या कोई और जानवर घूम रहा है वो टकरा के वापस लौट के इसके पास आती हैं और ये फिर उस हिसाब से ट्रैवल करती हैं। इसको बायोसोनार बोलते हैं, ठीक है, और इस पूरे प्रोसेस को इकोलोकेशन बोलते हैं। इसके अलावा अपनी जो रिवर डॉल्फिन है उसके अलावा किस किस के अंदर मिलता है ये? टूथ वेत वेल्स होती हैं उनके अंदर मिलता है, डॉल्फिन्स के अंदर मिलता है जो सी वाली होती हैं, अपने जो बैट्स हैं जो उनके अंदर मिलता है, ठीक है, चमगादड़ जो बोलते हैं, श्रूज के अंदर मिलता है, इवन रैट्स के अंदर भी मिलता है ये, ठीक है। ये एम सी बनता है यहाँ पे, याद रखना ये। फिर आगे गंग, ये कहाँ का मिलती है? गंगा, ब्रह्मपुत्रा, मेघना, कर्नाफुल्ली, संगू रिवर सिस्टम के अंदर मिलती है, ठीक है ये। फिर Ghaghara river and the Saptakoshi river के अंदर भी इसका ये पाई गई है। इसके अलावा और कौन कौन सी फ्रेश वाटर रिवर हैं, ये याद रखना है हमें, फ्रेश वाटर, ठीक है। अब इसमें आती है अमेजन रिवर जो लार्जेस्ट है, बहुत बड़ी है। फिर बोलिवियन की रिवर है एक, ओरेगन रिवर डॉल्फिन है, ठीक है। तो और चौथी अपनी indian वाली जो आ गई, जो ये साउथ एशियन जो रिवर डॉल्फिन है। <clears throat> अब दूसरा चैप्टर जो है वो है इंडिया एंड द वर्ल्ड, ठीक है। अब जो इंडिया एंड वर्ल्ड कुछ खास है नहीं, कुछ मैंने अपनी तरफ से बनाए हैं कुछ टॉपिक्स में से, पॉइंट्स में निकाल लिए थे जो ढूंढ ढूंढ के। इसमें मालदीव के साथ इंडियन एक्सरसाइज की है अभी, ठीक है, उसका नाम है, जो डिफेंस एक्सरसाइज होती है उसमें उसका नाम है एकुवरीन, याद रखना ये। मलेशिया को हमने तोरणा गोट गिफ्ट किया है, तोरणा गेट सॉरी। तो ये जो गेट है इसने अभी indian पीएम, वो मलेशियन पीएम अभी इंडिया में घूम रहे थे, ठीक है। तो अपने जो indian पीएम है जो मोदी, उन्होंने बार बार अपने उसमें स्पीच के अंदर मेंशन किया था कि जो तोरणा गेट है उसका बार बार मेंशन किया था उन्होंने। तो ये जब पीएम गए थे मलेशिया तो उन्होंने गिफ्ट करके आए थे। तोरणा गेट होता क्या है एक्चुअली, आपने देखा होगा सांची का स्तूप ऐसे, ठीक है, यहाँ ऐसे फेंसिंग होती है, फिर वहाँ साइड में ऐसे गेट होता है एक, अगर आप अपने, अपने कल्चर पढ़ी होगी तो उसमें ऐसे गेट होता है, उसको तोरणा बोलते हैं, ठीक है। जो अपने शादियों के अंदर जो अपने दूल्हा जब दुल्हन के घर जाता है तो उसके गेट के सामने खड़ा होकर कुछ कुछ एक रिचुअल होता है, उसको भी तोरण मारना बोलते हैं, ठीक है। तो जो गेट को ही तोरणा यूजली बोला जाता है, ठीक है। फिर जो एशियन है वो इंडिया की एंकर है इंडिया की इस पॉलिसी का। अगर इंडिया कुछ एक्ट एशिया कर रहा है, कुछ और कर रहा है, तो उसमें सब कुछ वो एशियन को बीच में डाल के ही कर रहा है, ये याद रखना, ये उसमें लिखा हुआ था इंडिया बुक के अंदर। फिर एक साउथ कॉकस बार बार नाम आ रहा था कि इसमें तीन कंट्रीज़ हैं, साउथ कॉकस उनको बोलते हैं आर्मेनिया, अजरबैजान एंड जॉर्जिया, ठीक है। तो ये आग है, इन तीनों का नाम याद रख लेना बिकॉज पूछ सकता है ऐसे। फिर साडमैक्स हो गया, साडमैक्स में याद रखना ये South Asian annual disaster management exercise है, ये इंडिया ने करवाया था ये, ठीक है, अपने जो डिजास्टर मैनेजमेंट की जो अपने बेस्ट प्रैक्टिस है उनको शेयर करने के लिए। तो ये साडमैक्स अगर पूछता है तो आपको पता होना चाहिए क्या होती है ये। <clears throat> उसके बाद में ईस्ट एशिया समिट का बार बार उसमें न्यूज़ में था, ये एटीन कंट्रीज़ का एक वो है यूनिक फॉर्म है, इसमें लीडर्स आते हैं, ठीक है। ये 2005 में पहली बार आई थी और ये जो मेंबरशिप है उसके अंदर टेन प्लस एट है। अब टेन कौन है? टेन आते हैं एशियन मेंबर स्टेट, ठीक है, एट कौन है बाकी? तो टेन जो अपने जो एशियन मेंबर स्टेट है आपको याद कैसे करेंगे, आप इंडिया के पास से चलो ऐसे, ठीक है। तो पहले कौन सा आता है? म्यांमार, थोड़ा और गए तो लाओस, फिर थोड़ा हो गया तो वियतनाम, थोड़ा और नीचे आएंगे तो इधर थाईलैंड आ गया, थोड़ा इधर आएंगे तो कंबोडिया आ गया, तो पाँच हो गए। और यहाँ थोड़ा सा और नीचे आएंगे तो मलेशिया है और इंडोनेशिया है, यहीं पे सिंगापुर भी है, फिलीपींस आ गया एंड ब्रुनई आ गया, तो टोटल ये दस हो गए, ठीक है। उसके बाद में हम ये मैप में आप देख लेना उसको अच्छे से। फिर हम बाकी आठ कंट्री कौन कौन से हैं, तो ये याद रखना कि बाकी आठ कंट्री में केवल एक यूएसए ही है जो एशिया का नहीं है, बाकी सारे सात इधर के इधर हैं। ऊपर से चल के भी आते हैं तो ऊपर आ गया रशिया, ठीक है, चाइना एंड देन इंडिया, फिर यहाँ आए तो जापान, साउथ कोरिया, फिर नीचे आए तो ऑस्ट्रेलिया एंड न्यूजीलैंड। तो कितने हो गए? पाँच, दो, सात और एक, आठ, ठीक है। तो ये ऐसे याद रख लेना आप। अठा आज ग्यारह ये टोटल सबमिट हो चुके हैं। इंडिया इसका हमेशा से पार्ट रहा है जब से ये बना है, ठीक है, 2005 में पहली बार, और हर indian प्राइम मिनिस्टर ने हर समिट को अटेंड किया है, ठीक है। ये लास्ट ईयर शायद गया था पीएम अपना, मिल के आए थे। ये काम क्या करता है? ये स्ट्रेटेजी डायलॉग के लिए वो फॉरम है, कोऑपरेशन करता है पॉलिटिकल सिक्योरिटी के लिए, ये सब फालतू की चीज़ें हैं। और इतना याद रखना कि जो इनिशिएटिव ऑफ एशियन है, ये एशियन कंट्रीज़ का ये इनिशिएटिव था, ठीक है, based on the premise of centrality of the Asian. छोड़ो, जो कुछ खास नहीं है। आगे मेकोंग गंगा, दो चीज़ देखेंगे इसमें, पहला तो ये कॉपरेशन में है क्या क्या और फिर मेकोंग रिवर क्या क्या है, ठीक है। मेकोंग गंगा जो रिवर है वो छः कंट्रियों से बनी हुई है, उसमें एक तो इंडिया है अपना, प्लस बाकी पाँच कंट्री, पाँच एशियन कंट्री कौन कौन सी आती हैं उसके अंदर, वही अपने जो पास वाली है म्यांमार, लाओस, वियतनाम है, साइड से जाएंगे तो नीचे आएंगे थाईलैंड एंड कंबोडिया, ठीक है। टोटल पाँच हैं ये, क्योंकि इन्हीं पांचों कंट्री से मेकोंग रिवर ऐसे निकलती है। प्लस चाइना में ओरिजिन होती है, लेकिन चाइना इसका पार्ट नहीं है, याद रखना ये, ठीक है। पहली बार 2000 के अंदर बनी थी, ठीक है, लाओ के अंदर पहले उसकी मीटिंग हुई थी। बहुत गंगा जो मेकोंग है वो सिविलाइजेशन रिवर है, ठीक है, इसमें कुछ खास है नहीं ये, बाकी कुछ ये सारा जो मीटिंग होती है वो होती किस लिए, टूरिज्म पे डिस्कस करने के लिए, कल्चर, education, ट्रांसपोर्ट, कम्युनिकेशन इन पर डिस्कस करने के लिए होती है। मेकोंग जो रिवर है वो बारहवीं सबसे बड़ी है वर्ल्ड की। बाकी ये निकलती कहाँ कहाँ, चाइना में आएगी, फिर Myanmar, Laos, Thailand, Cambodia, Vietnam में घुसती हुई चले जाती है। ये इसका वो पूरा इसका कोर्स है। ये यूनान प्रिंस से निकली, ठीक है, यहाँ पे आई, ये थोड़ा सा पार्ट में यहाँ चाइना से म्यांमार में घुसती है थोड़ी सी, फिर लाओस में घुस गई, थोड़ा सा और नीचे आएगी तो यहाँ पे ये आ गया अपना इधर थाईलैंड आ गया, फिर इधर आ गया ये कंबोडिया, अंदर लास्ट में ये वियतनाम आ गया, ठीक है। <clears throat> अब आ गया अपना एशिया यूरोपियन मीटिंग, ठीक है। एक ये हुई थी, इसमें एशिया प्लस यूरोप मिलते हैं आपस में, डिस्कस करते हैं कोऑपरेशन ये वो। तिरपन उसमें फिफ्टी थ्री मेंबर्स हैं, टोटल पार्टनर हैं, फिफ्टी वन तो मेंबर कंट्रीज़ हैं और दो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है। ऑर्गेनाइजेशन कौन कौन सी है? Asian and the European Commission. कुछ अंदर जाने की जरूरत है नहीं। तीन तीन पिलर्स है इसके, political pillar, economic pillar and socio social culture ये education पिलर हो गया। फिर आता है बिमस्टेक। तो बिमस्टेक एक अपना बहुत ही इंपॉर्टेंट निकल के आ रहा है अभी धीरे धीरे। शार्क का फेलियर हो गया अगर आप देखेंगे। और बिमस्टेक क्या है कि बे ऑफ बंगाल कॉपरेशन है। अगर हम इंडिया का मैप बनाए तो ऐसे आता है, ये अपना पेनिनसुला है, ठीक है, यहाँ पे ये अपनी श्रीलंका है, ठीक है। और थोड़ा सा और ऊपर जाएंगे तो ये अपना यहाँ पे आ गया, ये बांग्लादेश आ गया। थोड़ा सा साइड से लेके आ जाएंगे तो यहाँ पे ये म्यांमार बैठा हुआ है ऐसे, और ये थोड़ा सा यहाँ आएंगे तो ये अपना ऊपर से आते हुए ऐसे ये थाईलैंड का ये पार्ट यहाँ पे टच होता है अपना, ये अंडमान निकोबार यहाँ पे हो गया। अब इसकी मेंबरशिप देखो यहाँ से, ठीक है, श्रीलंका ये आ गया, फिर इंडिया आ गया, ठीक है, तो इंडिया आ गया, थोड़ा और ऊपर गए तो बांग्लादेश आ गया, तो ये बांग्लादेश हो गया, फिर अब म्यांमार आ गया, इधर म्यांमार, थाईलैंड आ गया, एक सेकेंड, ये थाईलैंड आ गया साइड के अंदर। तो ये पांचों कंट्री जो बे ऑफ बंगाल को टच करते हैं, उसको जो चारों तरफ से कवर करते हैं, पांचों हो गए। प्लस क्या भूटान और नेपाल ऐसे कंट्री हैं जो बे ऑफ बंगाल को टच नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी ये इन्वॉल्व किए गए हैं, because ये दोनों कंट्री का जो एक्सेस है ना, दोनों का इधर से ही है, बे ऑफ बंगाल की तरफ से ही, ठीक है। फिर इसमें और हुआ क्या क्या है, ये नाइनटीन नाइन्टी सेवन में आया था, बैंकॉक डिक्लेरेशन था, ढाका के अंदर इसका सेक्रेटरिएट है, और नेक्स्ट मीटिंग होने वाली है इस साल नेपाल के अंदर, तो ये क्वेश्चन बन सकता है। एशियन डेवलपमेंट जो बैंक है उसका पार्टनर रहा है हमेशा से दो हज़ार पाँच से, ठीक है, ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव करने के लिए वगैरह वगैरह। हाँ, इसमें ये याद रखना कि multi sectoral technical and economic cooperation है ये, ठीक है।
फिर अपने जो अपनी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर है वो दो प्रो, एक प्रोग्राम चलाती है, उसका नाम है I T C E C, Indian technical economic cooperation programme, ठीक है। ये bilateral assistance programme run by the government of India है ये, ठीक है। Bilateral assistance programme run by the government of India. ये demand driven response oriented programme है, focuses on the addressing the needs of developing countries through innovative technology cooperation. Basically कुछ नहीं, और टेक्नोलॉजी के जितने प्रोग्राम होते हैं इकोनॉमिक वाले होते हैं, उनके हेल्प करने के लिए अपने जो जैसे एक वो होता है ना कि आ, एक आ, एक हेल्प ओरिएंटेड एक वो डिप्लोमेटिक पॉलिसी होती है कि आप उनको पैसे दे दोगे, सब्सिडी दे दोगे, कुछ और दे दोगे, इस तरह करके उनकी हेल्प की जाती है कंट्रीज़ की, ठीक है। तो उसके थ्रू ये एक तरीके से अपना जो डिप्लोमेटिक लेवरेज लेने के लिए, वहाँ उस कंट्री के अंदर एक्सेस लेने के लिए, उन लोगों उनका जो ओपिनियन होता है अपने फेवर में करने के लिए ये प्रोग्राम को यूज़ किया जाता है इंडिया के द्वारा। ये एक सौ अट्ठावन कंट्री में चल रहा है और ऑलमोस्ट सारे Asia, Africa, Latin America, Central Asian, Europe हो गया, पैसिफिक कंट्री जो कैरेबियन नेशंस हो गए, सब में यूज़ कर रहे हैं इसको इंडिया वाले। इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर में एक इकोनॉमिक आर्म, एक ऑफिस है, उसका नाम है investment and technology promotion division, ठीक है। ये क्या करता है, अपने इंडिया वालों की इकोनॉमिक आउटरीच बढ़ाने के लिए, ट्रेड जो इशूज होते हैं उनको रिजॉल्व करने के लिए, बाकी कंट्रीज़ को अपने इंडिया अंदर के लाने के लिए, बिजनेस चैम्बर हो गए, थिंक टैंक हो गए, उनको असिस्टेंस करना, फ्लैगशिप जो स्कीम्स हैं उनको प्रमोट करना वगैरह वगैरह, ठीक है। बाकी कंट्रीज़ के जो बाकी जो ये लाइन मिनिस्ट्रीज हैं उनके साथ में काम करना, तो ये सारा एक ये मिनिस्ट्री इसके अंदर ही मिलती है। तो ये याद रखना, ये अगर पूछता है कि I T P division किसके अंडर में आती है तो एम ई ए के अंडर में आती है, ठीक है। फिर आता है, इन्होंने एक प्लेटफॉर्म चलाया था अपने वेब के ऊपर, नेट के ऊपर, इसका नाम था ऑनलाइन ग्रीवेंसेस रिड्रेसल सिस्टम था, इसका नाम था मदद, ठीक है। तो ग्रीवेंस रिड्रेसल किस चीज़ की कर रहा है ये बंदे जो अपने सिटीजन हैं, अपने जो नेशन के, वो बाहर बैठे हुए हैं अब्रॉड के अंदर, अगर उनको कुछ हेल्प चाहिए अपने मिशन से, पोस्ट से, तो ये मदद के थ्रू वो यूज़ कर सकते हैं। आपको याद होगा कि सुषमा स्वराज को ट्विटर के थ्रू और फेसबुक के थ्रू उन काफ़ी एक्टिव है, ठीक है। अगर आप कुछ उसको भेजते हो हेल्प के लिए तो उन्होंने एक वो ट्विटर के ऊपर अकाउंट स्टार्ट कर रखा है हेल्प के लिए, ठीक है। इसी के ऐसा एक मदद भी है जो उनकी वेबसाइट के ऊपर है। नालंदा यूनिवर्सिटी की न्यूज़ बार बार आती रहती है अमर्त्य सेन के चक्करों में, तो ये अंडर एम ई ए आता है, ministry of external affair. Ministry of programme ये जो अपनी ये मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर है वो एक प्रोग्राम चलाती है, वो होता है, उसका नाम है प्रमोशन ऑफ हिंदी, ठीक है। ये प्रमोशन ऑफ हिंदी के लिए मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर भी काम करती है बाकी मिलके, ठीक है। indian मिशन जो होते हैं अब्रॉड वाले, हिंदी रिलेटेड एक्टिविटीज़ हो गई। टेंथ वर्ल्ड जो हिंदी कॉन्फ्रेंस हुई थी ना, वो भी इसी मिनिस्ट्री ने करवाई थी सितंबर 2015 के अंदर, भोपाल के अंदर, मध्य प्रदेश में, ठीक है। और इस थीम, इसका थीम जो क्या थी वो थी हिंदी जगत विस्तार एवं संभावनाएँ, ठीक है, ठीक है। बारह थीम थी वगैरह वगैरह। कुछ इसमें कुछ अपने हिंदी को प्रमोट करने के लिए भी उन्होंने एक वर्ल्ड हिंदी सेक्रेटरीट खोला है। कहाँ खोला है? मॉरिशस के अंदर। हो गया। थर्ड चैप्टर है प्लानिंग वाला। नीति आयोग आ गया है, प्लानिंग कमीशन को उसने रिप्लेस कर दिया है, प्राइम मिनिस्टर हमारे उसके चेयरपर्सन है। फिर गवर्निंग काउंसिल होती है, रीजनल काउंसिल होती है, इसके अंदर गवर्निंग काउंसिल में सीएम होते हैं सारे, CM of the union territories होती हैं और अपने और लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं सारे, ठीक है। रीजनल काउंसिल में क्या होता है, पीएम इसको बनाता है स्पेसिफिक टेन्योर के लिए, और उसमें जो उस रीजन के या उस स्टेट के वो चीफ मिनिस्टर बाकी लोग रहेंगे, और चेयरपर्सन या तो वो खुद ही पीएम होगा या कोई और, मतलब जो किसी को बनाना चाहे तो बना सकता है। इसके अलावा एक्सपर्ट, स्पेशलिस्ट, प्रैक्टिशनर वगैरह ये उसमें बैठे रहते हैं। वाइस चेयरपर्सन कौन है अभी? अरविंद पनागरिया है। मेंबर्स हैं उसमें विवेक दोबराय हो गया, उसमें कुछ सारस्वत है शायद, एक दो एक और है कोई, और पार्ट टाइम मेंबर कुछ होते हैं, मैक्सिमम केवल दो होने चाहिए, ठीक है। इसमें ये याद रखना है एक्स ऑफिशियल मेंबर कौन कौन होते हैं। अपने जो यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है इंडिया की, उसमें से उन्होंने चार मेंबर को चूज़ किया है, मैक्सिमम चार मेंबर, और वो पीएम चूज़ करता है, नॉमिनेट करता है वो, ठीक है। फिर सीईओ आ गया, जो सीईओ का जो काम होता है कि जो, जो, जो काम रियल में हो रहा है उसको एग्जीक्यूट कौन करेगा, वो अपना अभी एक रिटायर हो चुका है, वो क्या नाम है, department of industrial promotion and policy का एक सेक्रेटरी था, आपको नाम याद होगा, Amitabh Kant, he is the right now CEO, ठीक है। ये हो गया। अभी नीति आयोग काम क्या है, वो थिंक टैंक की तरह काम करता है, बाकी जो मॉनिटरिंग करना, ये करना, वो करना। मेन चीज़ ये याद रखना, fostering the spirit of the cooperative federation. ये कोऑपरेटिव फेडरेशन मतलब जो जितने भी स्टेट हैं वो सभी कोऑपरेटिव तरीके से काम करें और एक स्टेबल नेशन निकल के आए, तो वो एक इसका मेन एम है। फिर उसमें प्लानिंग का कुछ दे रखा था, तो ये जरूर याद रखना कौन कौन से प्लान में क्या क्या इंपॉर्टेंस रही है। पहला प्लान जो आया था अपना 51 टू 56 के बीच में, उसने एग्रीकल्चर पे कंसंट्रेट किया था। एग्रीकल्चर के अंदर इरीगेशन भी था और पावर प्रोजेक्ट भी थे। सेकंड प्लान जो आया था उसने इंडस्ट्रियलाइजेशन पे फोकस किया था विद हैवी इंडस्ट्रीज के ऊपर and socialistic pattern of society निकालने की कोशिश की थी इस प्लान के थ्रू। और ये आया था 1956 टू 61 के बीच में। और ये नेहरू महालनोबिस का जो प्लान आया था ना, जो एक जो बेसिक जो उन्होंने प्लान बनाया था इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए, ये उस पर बेस्ड था। थर्ड जो प्लान आया था वो एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री दोनों को मिला के फोकस किया गया था, ये सिक्सटी वन सिक्सटी सिक्स था। उसके बाद में एनुअल प्लान आए थे, ये सिक्सटी सिक्स नाइनटीन बीच में क्यों आए थे ये तीन प्लान थे? बिकॉज सिक्सटी फाइव की लड़ाई हो गई थी, फेमाइंस आ गए थे, रूपी गिर गया था वगैरह वगैरह, ठीक है। फोर्थ प्लान जो आया था वो सिक्सटीन सेवेंटी फोर मतलब सिक्स जो था वो एट्टी एंड एट्टी फाइव के बीच में आया था, एट्टी एंड एट्टी फाइव के बीच में, और ये पॉवर्टी सेंटर था कंप्लीटली, ठीक है। फिर आता है एट्थ प्लान। एट्थ प्लान में क्या था, ये राव मनमोहन प्लान के जो बाद आया था, जब पहली बार जो इंडिया ने रिफॉर्म किए थे ढंग से। फिर बारहवां जो प्लान है उसकी थीम देख लो, faster sustainable more inclusive growth हो जाएगा, एफ एस एम आई जी, ठीक है। इसमें एक चीज़ याद रखनी है, इसका मतलब क्या है ये लास्ट लाइन का, कि इंडिया जब भी प्लान बनाता था पहले तो उसमें क्या करता था, एक, एक वो ग्रोथ टारगेट रखता था कि हमें इतनी ग्रोथ इस हर पाँच साल के लिए हमें उसमें एवरेज ग्रोथ है वो इतनी चाहिए। फॉर एग्जाम्पल छः परसेंट ले ली, चार ले ली, पाँच ले ली, ठीक है। तो इस तरह वो सोचता कि हमें इतनी ग्रोथ हर प्लान में अचीव करनी है, लेकिन होता क्या था कि वो अचीव कर लेता था, कई बार नहीं कर पाता था। कौन कौन से ऐसे प्लान में अचीव किया है वो ये थे one five six seven eight, केवल पाँच प्लान में ही आउट ऑफ ट्वेल्व उन्होंने अचीव किया है। नेक्स्ट, इसने अपने नीति आयोग के अंदर अटल इनोवेशन मिशन भी है जो गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था पहली बार, और ये कल्चर ऑफ इनोवेशन प्रमोट कर रहा है, एंटरप्रेन्योरशिप प्रमोट कर रहा है। इनिशिएटिव क्या क्या है इसके, अटल टिंकरिंग लेबोरेटरीज हैं, ये खोल रहा है कहाँ पे, स्कूल्स में, क्यूरियोसिटी के लिए, क्रिएटिविटी के लिए, बच्चों के यंग माइंड जो होते हैं उनमें इमेजिन बढ़ाने के लिए, लर्निंग के लिए, कंप्यूटिंग के लिए, डिजाइन वगैरह, ठीक है। तो ये अटल टिंकरिंग जो लेबोरेटरीज होंगी स्कूल्स में खोली जाएंगी। अटल इंक्यूबेशन सेंटर खोले जाएंगे हर उसमें मेन मेन पूरी कंट्री में कहीं कहीं जगह पे। क्या काम करने के लिए, स्टार्टअप्स को मॉनिटरिंग करने के लिए, ऑपरेटिंग फैसिलिटीज़, सूटेबल इंफ्रास्ट्रक्चर डाला जाएगा, ठीक है, ताकि एक तरीके से पूरा इनोवेशन का एक माहौल बनाया सके पूरे कंट्री के अंदर, फॉर कॉर्पोरेट सेक्टर के लिए भी हो गया, इंडस्ट्री हो गया, फैक्ट्रीज हो गया, किसी भी चीज़ के लिए। फिर जो ऑलरेडी इंक्यूबेशन सेंटर्स जो होते हैं ना, जो बैठे हुए हैं वहाँ उनको सपोर्ट देने के लिए, तो तीन ये हो गए। चौथा इनिशिएटिव ये बनाया उन्होंने अटल ग्रांड चैलेंज।
ये ज़रूर याद रखना है, ये चाहते हैं कि जो इंडिया के अंदर ऑलरेडी स्टबर्न सोशो इकोनॉमिक जो प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, उनमें क्या करेंगे आप, उनका वो टेक्नोलॉजी एंड सॉल्यूशन ढूंढने हैं हमें, जो अल्ट्रा लो कॉस्ट हो, लो मेंटेनेंस हो, ड्यूरेबल हो एंड कस्टमाइज हो, ठीक है। तो ये अवार्ड जो अटल ग्रांड चैलेंज ढूंढने के बाद में उसमें जो उनको फिर अवार्ड दिए जाएंगे, ठीक है। तो स्टबर्न सोशो इकोनॉमिक जो हमारी प्रॉब्लम है कंट्री की, उनको सॉल्व करने के लिए जो जो बंदे जो होंगे वो एक टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन का मतलब डिसरप्टिव टाइप को निकालें, ढूंढें और उनको अवार्ड दिए जाएंगे, ठीक है। और ये जो टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन निकालेंगे वो अल्ट्रा लो कॉस्ट मतलब बहुत ही सस्ती होनी चाहिए, लो मेंटेनेंस होनी चाहिए, उन पर ज़्यादा मतलब कि खर्चा नहीं होना चाहिए बाद में मेंटेनेंस के ऊपर, ड्यूरेबल होनी चाहिए ताकि काफ़ी टाइम चलें और जो लोकल कंडीशन है उनके ऊपर कस्टमाइज़ कर पाएँ। फिर आता है एग्रीटेक इंफ्रास्ट्रक्चर फंड, ये तो पता ही होगा आपको, हमारे नैम के अंदर हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। फिर आता है P F M S. P F M S का याद रखना, ये 2008 में उन्होंने लॉन्च किया था अपने प्लानिंग कमीशन ने। क्या लॉन्च किया था? C P S M S. इसका मतलब पूरा था central plan schemes monitoring system. तो जितने प्लान के अंदर स्कीम चल रही होती थी वो मॉनिटर करता था इसको, ठीक है। अब उसने क्या किया, नीति आयोग ने भाई साहब ने आके इसको चेंज कर दिया है और चेंज पी एफ एम एस नाम रख दिया, पब्लिक फंड मैनेजमेंट सिस्टम। तो जो पी एफ एम एस है वो नीति आयोग की स्कीम है और ये सारे स्कीम के अंदर जो नाटक चल रहा होता है सबको मॉनिटर करता है पूरे को, फंड डिस्बर्समेंट कितना हो गया, कितना प्लान हो गया, कितना कंप्लीट हो गया, कितना और होना है, ठीक है, क्या क्या उसकी प्रोग्रेस रही है, ठीक है। तो ट्रैक द ये fund disbursement from the government of India under many schemes, ultimately report utilization हो जाएगा, ठीक है। रियल टाइम बेस पर चेक करता रहता है ये। उसके बाद में आता है हाउसिंग फॉर ऑल, ये भी इसको मॉनिटर कर रहा है गवर्नमेंट इंडिया ने, इसको प्रायोरिटी बना के रखा है। 2022 तक ये बोल रहे हैं कि रूरल एरिया और अर्बन एरिया, रूरल एरिया के तीन करोड़ हाउस हैं, अर्बन में दो करोड़ हाउस, टोटल पाँच करोड़ हाउस, ठीक है। नेक्स्ट सात साल के अंदर उनको बना के देने हैं। दो कंपोनेंट हैं इसके, रूरल कंपोनेंट है और अर्बन कंपोनेंट है। वो रूरल वाले को बोलते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन। ग्रामीण वाले को इंप्लीमेंट कर रही है M O R D, rural development, urban वाले को कर रही है ministry of housing and urban poverty alleviation, ठीक है। नेक्स्ट आ गया नीति आयोग क्या क्या देखता रहता है, याद रखो आप। ये मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट की कुछ स्कीम्स हैं, क्या क्या है, नरेगा है, इंदिरा आवास योजना को उन्होंने ग्रामीण आवास, ये प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण कर दिया, एन आर एल एम हो गया जो भी दीनदयाल अंत्योदय योजना हो गई, नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम है एक, ये जरूर याद रखना, N S A P ministry of rural development का प्रोग्राम है, इसके अंदर विडो पेंशन और वो ओल्ड पेंशन और अपनी जो अन्नपूर्णा स्कीम है वो सब आती हैं इसके अंदर। और मिनिस्ट्री ऑफ ड्रिंकिंग जो वाटर सैनिटेशन है, वो जो rural drinking water sanitation scheme के जो स्कीम चल रही हैं वो नीति आयोग ऊपर से ओवरसी कर रहा है, इंप्लीमेंट ये कर रहे हैं, ओवरसी वो कर रहा है, ठीक है। थैंक यू, ये तीन चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। Do like, follow and share.